Hi guys, how are you?
Hi guys, how are you?
मैं हूं कामरान अली।
और मैं हूं अतीक अहमद।
आप देख रहे हैं कामरान अली YouTube चैनल। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं
तो गाइस, आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहे हैं वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। वीडियो का टाइटल है Girnar ropeway is Asia's longest ropeway inaugurated by PM Modi. Girnar ropeway Chandigarh नहीं जूनागढ़, सॉरी जूनागढ़ गुजरात। और स्मार्ट सिटी गाइड चैनल से ये वीडियो ली गई है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एज यूजुअल वही बातें हैं कि वहाँ आपको हमारे फेसबुक, ट्विटर, instagram अकाउंट्स भी मिल जाएंगे, उनको भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। इसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट ये कि चैनल ज़रूर subscribe कर लीजिएगा प्लीज़, और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें अगर आपको पसंद आती है। तो चलें वीडियो की तरफ।
बगैर किसी देरी के।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम श्रवण है और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel smart city guide में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे girnar ropeway के बारे में, जिसका निर्माण हाल में ही गुजरात राज्य में किया गया है।
गिरनार है, सॉरी ग्रीन are नहीं है, I am sorry.
और इस वीडियो में इस रोपवे की उपयोगिता और विशेषताओं के बारे में जानेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। girnar ropeway का निर्माण जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट के माउंट गिरनार पर किया गया है। गिरनार माउंटेन एक मेजर पिलग्रिम साइट है जैन धर्म और हिंदू धर्म के अनुयायियों के लिए, एवं जैनिज्म के 22वें तीर्थंकर नेमीनाथ ने गिरनार माउंटेन पर निर्वाणा प्राप्त की थी। इसके साथ ही गिरनार माउंटेन पर बहुत सारे जैन और हिंदू टेम्पल्स मौजूद हैं, जिनमें अंबाजी टेम्पल और दत्तात्रेय श्राइन प्रमुख धार्मिक स्थल है। तो श्रद्धालुओं और पर्यटकों के सुविधा के लिए भवनाथ तलेटी से अंबाजी टेम्पल तक नया रोपवे का निर्माण किया गया। यह रोपवे 900 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है एवं इसकी कुल लंबाई 2320 मीटर है, अर्थात 2.32 किलोमीटर। एवं इस रोपवे के निर्माण के साथ ही यह एशिया का सबसे लंबा रोपवे हो चुका है एवं इसकी क्षमता है 1000 यात्री प्रति घंटे। इस रोपवे में 25 फ्लोर ग्लास कैबिन लगा हुआ है बेटर सेफ्टी और बेटर व्यूइंग एक्सपीरियंस के लिए। Girnar ropeway monocable gondola detachable aerial lift type ropeway है, अर्थात इसमें एक डिटैचेबल केबल का इस्तेमाल किया गया है। एवं इस रोपवे में टोटल 9 सपोर्ट टावर्स का निर्माण किया गया है एवं इसमें इस्तेमाल किए गए केबल की डायामीटर 50 मिलीमीटर है एवं इसके प्रत्येक कैरियर या केबिन में 8 पैसेंजर्स travel कर सकते हैं। एवं इस रोपवे को Statue of Unity, Motera cricket stadium के बाद गुजरात का तीसरा यूनिक प्रोजेक्ट माना जा रहा है। अब बात करते हैं girnar ropeway की उपयोगिता की। इस रोपवे के पूर्व भवनाथ तलेटी से अंबाजी टेम्पल तक श्रद्धालुओं को 5500 सीढ़ियां चढ़कर जाना पड़ता था, एवं घंटों का समय लगता था, थकान होती थी सो अलग। लेकिन अब यह दूरी 7.5 मिनट में तय की जा सकेगी एवं इसके कारण टूरिज्म के सेक्टर को भी बूस्ट मिलेगा एवं यह रोपवे पर्यटक को भी आकर्षित करेगा। प्रतिदिन लगभग 8000 पैसेंजर्स इस रोपवे का इस्तेमाल कर पाएंगे। इस रोपवे को सर्वप्रथम tourism corporation of Gujarat limited द्वारा 1983 में प्रस्तावित किया गया था एवं एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट द्वारा इस प्रोजेक्ट को रोकने की बहुत सारी कोशिश की गई। वर्ष 2011 में इस परियोजना को national board for wild life से वाइल्ड लाइफ क्लियरेंस प्राप्त हुआ एवं वर्ष 2016 में ministry of environment, forest and climate change द्वारा एनवायरमेंटल क्लियरेंस प्राप्त हुआ। पहले इस प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन कभी चालू होता तो कभी बंद हो जाता, फिर से रिज्यूम किया जाता और यह सिलसिला 2018 तक चलता रहा कुछ एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट के कारण। लेकिन वर्ष 2018 के बाद इसके निर्माण की गति काफ़ी तेज हुई और 17 अक्टूबर 2020 को यह परियोजना पूरी तरीके से बनकर तैयार हो गया और 24 अक्टूबर 2020 को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। इस परियोजना के निर्माण में लगभग 130 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस रोपवे का निर्माण public private partnership PPP model पर किया गया है। इस रोपवे को Austrian company Doppelmayr Garaventa group द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है एवं इस रोपवे को उषा ब्रेको लिमिटेड द्वारा बनाया गया है एवं उषा ब्रेको लिमिटेड इस रोपवे को ऑन एंड ऑपरेट करेगी। इस रोपवे को उषा ब्रेको लिमिटेड को build operate and transfer basis पे 98 इयर्स के लिए लीज पर दिया गया है। तो ये तो था एशिया की सबसे लंबी रोपवे girnar ropeway की जानकारी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो subscribe करके बगल के बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे।
इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी जो बहुत ही एक अपने आप में से की नई चीज़ें थी इस तरह।
इंटरेस्टेड भी थी और शॉकिंग भी थी।
हाँ, शॉकिंग भी थी, क्योंकि देखें जाहिर सी बात है जो यात्रा के लिए लोग जाते हैं उनके लिए तो ये 5500 सीढ़ियाँ यानी कि कोई इतना बड़ा महत्व नहीं रखती हैं, क्यों कि जो यात्रा करने जाते हैं उसके लिए तो हर कहते हैं चीज़ है, उसके जितने भी मसले मसाइल वो पार करने होते हैं।
उसके लिए तो वही मुकद्दस चीज़ है ना, मतलब इवन के हाँ हम लोग भी जैसे हज वज करने जाते हैं तो बड़ी मुशक्क़त और मेहनत वाला काम होता है, लेकिन क्योंकि एक दीनी मसला है या दीनी इंटरेस्ट है, ये रिलीजियस इंटरेस्ट हो जाता है, तो उसमें कभी भी कहीं पे ये चीज़ जो है वो मैटर नहीं करती।
हाँ बिल्कुल, हाँ मैटर नहीं करती है कितने मुश्किल है, कितना सारी चीज़ें हैं।
हाँ, तो इस पे तो हम नहीं कहेंगे कि ये तकलीफ दे मरहला था जो अब ख़त्म हो गया और ये है और वो है।
हाँ
तो लेकिन ये है कि जो जाहिर सी बात है, अब कई लोग होते हैं जो सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते, ज़्यादा नहीं चल सकते, हाँ बच्चे होते हैं, तो उनके लिए सहूलत है।
नहीं चढ़ सकते, बुजुर्ग होते हैं, बच्चे होते हैं, यानी कि यंगस्टर तो फिर भी चढ़ सकते हैं थोड़ा सा, ये बात है।
हाँ, और इसके साथ साथ ये कि टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर देखें तो बहुत हाँ बूस्ट देगा ये।
तो बहुत ही अच्छा कर दिया उन्होंने। हाँ बिल्कुल। अब कहाँ आप 5500 सीढ़ियाँ टूरिस्ट कहाँ चढ़ेगा, क्यों कहेगा कि मैं इतना टाइम ज़ाया करके जाऊँ। मिसाल के बात जो उस रीजन से ताल्लुक नहीं रखता, मिसाल के बात है।
हाँ, या कम से कम उसके लिए एक जो है ये चैलेंज बन जाएगा कम से कम। अगर वो फिर भी टूरिस्ट, कोई ऐसा भी टूरिस्ट होता है अक्सर, जैसे बहुत कुछ टूरिस्ट होते हैं हाँ जुनूनी होते हैं, कुछ होते हैं बिल्कुल, हाँ कुछ होते हैं बिल्कुल कंफर्ट जोन में रहने वाले टूरिस्ट होते हैं कि भाई गाड़ी हो बस जाएं घूमे फिरें आ जाएं।
हाँ बिल्कुल ऐसा जुनूनी होते हैं जो ट्रैकिंग करने का शौक होता है जिनको ट्रैकिंग करने का असल में। हाँ और दूसरा हाँ, ओवरऑल जो व्यू था ना ऊपर से बहुत ही शानदार और खूबसूरत व्यू था।
तो बहुत शानदार था बिल्कुल।
ऐसी जगह में अगर आप चेयर लिफ्ट में जा रहे हो तो बहुत ही मजा।
केबल कार थी ये, रोपवे थी ये,
हाँ वही कहते तो हाँ, लेकिन उसको जो ना अगर ऊपर से देखे नज़ारा तो बहुत कमाल का नज़ारा था।
बहुत कमाल का, खूबसूरत लग रहा था।
और ऐसे लग रहा था जैसे वो सीढ़ियाँ बनी थी ना, दीवारें चीन नहीं होती इस टाइप का, दूर से देखे ना तो इस टाइप का यानी कि मंजर वो पेश कर रहा था, यानी कि इस टाइप की दीवार बनी हुई है।
हाँ, और मुझे जो इंटरेस्टिंग चीज़ और एक लगी ना वो ये थी कि यहाँ पे हिंदू और जैन रिलीजन दोनों के मुकद्दस मुकामात हैं।
हाँ दोनों के। हाँ
तो अच्छा, ये मैंने india में देखी है ये चीज़ कि मेरा ख्याल है, पता नहीं मैं सही हूँ या गलत हूँ, मैंने india में कई मुकामात का सुना है कि वहाँ पे सेम जो प्लेस है वो किसी दो धर्म के लिए मुकद्दस भी है, ठीक है।
हाँ होती होगी, क्योंकि आइडिया हमें इस क्योंकि नहीं है इस चीज़ का आइडिया।
हाँ, इतना नहीं है। हाँ, pakistan में मेरे ख्याल मुसलमान और सिख कम्युनिटी के कुछ जगह हैं जो एक जैसी हैं, जैसे अपना मियाँ मोहम्मद बख्श है, मियाँ मोहम्मद बख्श का मज़ार।
हाँ लेकिन अब हाँ सुना है मैंने। हाँ
हाँ, मियाँ मोहम्मद बख्श का मज़ार जो है, मियाँ मोहम्मद बख्श हैं या मियाँ मीर मोहम्मद है, इस तरह करके हैं। वो मुसलमान और सिख जो बरादरी है दोनों के लिए।
भाई इतनी इस चीज़ के बारे में मुझे तो बिल्कुल इन्फॉर्मेशन नहीं है, आपको होगा तो आप बता सकते हैं हमारे व्यूअर्स को, तो सही गलत आपने बताना।
मुझे पता है ना, मुझे पता है, मुझे पता है कि pakistan में तो ये है कि मियाँ मोहम्मद बख्श का जो मज़ार है वो मुसलमान और सिख कम्युनिटी दोनों के लिए बहुत मुक़द्दस जगह है, ठीक है।
हाँ
और मैंने ये एक दो जगहों पे ज़्यादा नहीं देखा है india में, लेकिन एक दो जगह पे मैंने नोट किया है कि कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पे किसी दो धर्मों की वो मुक़द्दस जगह भी है।
मियाँ मीर है मेरे ख्याल से, मोहम्मद बख्श नहीं होगा।
<clears throat>
बस ओवरऑल देखा जाए तो यार वीडियो बहुत अच्छी थी, शानदार थी, यानी कि देखा जाए तो जो टूरिस्ट जाना चाहते हैं उसके लिए बहुत अच्छी जगह है ये, टूरिस्ट के हवाले से देखने के लिए।
हम्म।
और दूसरा जो ज़ाहिर सी बात है अपनी मज़हब के हवाले से जाना चाहते हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ,
मज़हब तो कहते हैं कि बंदे को किसी हद तक भी ले जाता है, ये नहीं सोचता कि आगे क्या होना है क्या नहीं होना, क्योंकि उसको जो होता है उसके दिल में होती है सारी इबादत की चीज़ें, सारी चीज़ें वो सोच के जाता है।
हाँ, मतलब ये इज्जत के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि वो कोई बंदा कभी अपने मज़हब पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है।
तो हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ कंप्रोमाइज नहीं करता है, और उसके लिए कोई भी यार दीवार हो तो उससे पहाड़ के निकल के चीर के चला जाता है। बस ये कह सकता हूँ मैं तो।
तो गाइज ये हमारा रिएक्शन था और बिल्कुल मतलब फेयर और पॉजिटिव इसको जितना रखने की हमने अपनी तरफ से एक छोटी सी कोशिश की।
हाँ पॉजिटिव।
और हमें इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का भी, राय का भी, हमें ज़रूर बताइएगा। और कोई और वीडियो जिस पे आप चाहें कि हम रिएक्शन दें, हमें भी खुशी होगी, हमें ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा विद लिंक। अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो फिर मेरी वही रिक्वेस्ट है कि चैनल को subscribe कर लें और साथ में मौजूद बेल आइकन को भी दबा लें, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अगली वीडियो तक हमें इजाज़त दें। Bye bye.